VK NEWS, राष्ट्र के नाम।
नमस्कार, आप देख रहे हैं VK NEWS और मैं हूं आपके साथ तुलिका श्रीवास्तव। जब kashmir फाइल्स रिलीज हुई तो जहां एक तरफ देश उनका दर्द देखकर दुखी था, तो वहीं कुछ ऐसे तथाकथित सेक्युलर भी थे जिन्हें इससे खूब मिर्ची लगी थी। उन्होंने उनके दर्द पर हंसी ठहाके लगाने के कोई भी मौके नहीं छोड़े और इसे कोरा पब्लिसिटी स्टंट बताया। लेकिन अब वही लोग क्या फिर से हंसेंगे जब एक बार फिर से कश्मीरी पंडितों के साथ अन्याय हो रहा है? आज फिर कश्मीरी पंडित डरे सहमे हैं, तो क्या फिर वही कुछ लोग उनके इस डर को महज मजाक करार देंगे? आतंकियों ने अब की बार एक कश्मीरी पंडित को अपना निशाना बनाया है। जम्मू kashmir दिन भर आतंकियों के साथ ताबड़तोड़ हमले से थर्राता रहा है। दरअसल एक बार फिर से आतंकवादियों ने एक कश्मीरी पंडित को गोली मार दी। इस घटना में कश्मीरी पंडित गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल कश्मीरी पंडित का नाम बालकृष्ण है। वो दक्षिण kashmir के शोपियां जिले के चोटी ग्राम का रहने वाला है। इस जानलेवा हमले में उन्हें 3 गोलियां लगी हैं। उनके हाथ और पैर में चोटें आई हैं। वो गांव में ही दवा की दुकान चलाते हैं। श्रीनगर के आर्मी अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया है। घटना की जानकारी मिलते ही सुरक्षा बल इलाके पर पहुंची और नाकाबंदी कर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। आपको बता दें कि 24 घंटों के भीतर kashmir में आतंकियों का ये चौथा हमला था। इससे पहले आतंकी हमलों में गैर कश्मीरी मजदूरों को निशाना बनाया गया था। पुलवामा में सोमवार को दोपहर को आतंकियों ने 2 गैर कश्मीरी मजदूरों पर हमला किया था। इस हमले में दोनों मजदूर घायल हो गए। उनकी पहचान बिहार निवासी पातालेश्वर कुमार और जोको चौधरी के रूप में हुई है। वहीं श्रीनगर के मैसुमा इलाके में आतंकवादियों ने सीआरपीएफ जवानों पर भी गोली चलाई, जिसमें एक जवान वीरगति को प्राप्त हो गया और एक अन्य जवान घायल हो गया। इलाके की घेराबंदी कर हमलावरों के लिए तलाशी अभियान शुरू किया गया। यह आतंकी घटना ऐसे समय में हुई है जब रमजान का महीना चल रहा है और घाटी में पर्यटन में तेजी देखी जा रही है। घाटी में रोजाना हजारों की संख्या में सैलानी आ रहे हैं। 28 मार्च 2022 को घाटी में पर्यटकों को लेने और छोड़ने के लिए रिकॉर्ड 90 फ्लाइट्स का इस्तेमाल किया गया था। इससे पहले आतंकवादियों ने पंजाब के मजदूरों को भी अपना निशाना बनाया था। पुलवामा के नौपुरा गांव में एक ड्राइवर और हेल्पर को गोली मारकर घायल कर दिया था। दोनों पंजाब के पठानकोट के निवासी थे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए बने रहिए VK NEWS के साथ। धन्यवाद।